आप सभी का स्वागत है। आइए Alexander Baron द्वारा लिखी story the man who knew too much इसकी समरी को हिन्दी में पढ़ते हैं। इस कहानी में प्राइवेट क्वेल्च का परिचय एक ऐसे सैनिक के रूप में होता है जो बहुत ज़्यादा ज्ञानी है और हमेशा अपने ज्ञान को दिखाने का प्रयास करता है। उसकी इस आदत के कारण उसे प्रोफेसर का उपनाम मिला है। कहानी का मुख्य भाग सेना की एक प्रशिक्षण डिपो में स्थित है, जहां प्रोफेसर और अन्य सैनिक प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे होते हैं। कहानी की शुरुआत में प्रोफेसर अपने ज्ञान के प्रदर्शन के द्वारा सभी को प्रभावित करने की कोशिश करता है। वह शस्त्र विज्ञान की कक्षा में भी अपनी बुद्धिमत्ता दिखाता है और सार्जेंट को सही गति और अन्य तकनीकी जानकारी सुधार करके बताता है। फिर भी प्रोफेसर की यह आदत उसे अन्य सैनिकों से अलग कर देती है और वे उसे पसंद नहीं करते। उसके बावजूद प्रोफेसर अपने ज्ञान को बढ़ाने और सैन्य पदों में प्रगति करने के लिए कठिन परिश्रम करता रहता है। वह अक्सर रातों को पढ़ाई करता है और अपने इंस्ट्रक्टरों से अनगिनत सवाल पूछता रहता है। कहानी में एक मोड़ तब आता है जब कॉर्पोरल टर्नबुल हाथ ग्रेनेड के बारे में पाठ पढ़ा रहे होते हैं और प्रोफेसर उन्हें टोक देता है कि उन्हें किस प्रकार से पढ़ाना चाहिए। इससे कॉर्पोरल इतना निराश हो जाते हैं कि वे प्रोफेसर को खुद ही पढ़ाने को कह देते हैं। प्रोफेसर बिना किसी हिचक के ग्रेनेड के बारे में बहुत ही अच्छे से पाठ पढ़ा देता है। अंत में जब प्लाटून के अधिकारी कॉर्पोरल टर्नबुल से किसी सैनिक को विशेष ड्यूटी के लिए चुनने को कहते हैं तो कॉर्पोरल टर्नबुल प्रोफेसर को रसोई घर में स्थायी ड्यूटी के लिए चुनते हैं, जो कि सभी सैनिकों के लिए एक मजाक और खुशी का विषय बन जाता है। Thank you.